नमस्कार, किस्सा UP का देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। डासना मंदिर के Mahant Swami Narasimhanand के आपत्तिजनक बयान पर बवाल मचा हुआ है। UP के कई जिलों में मुसलमानों का प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। इस दौरान Nasimhanand पर कड़ी कार्रवाई की मांग की जा रही है। लेकिन इस बीच मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने छिड़े बवाल पर दो टुक शब्दों में कहा है कि प्रदेश में अराजकता बर्दाश्त नहीं की जाएगी। सभी को एक दूसरे के धर्मों और मतों का सम्मान करना ही होगा। विरोध के नाम पर अराजकता, तोड़फोड़ और आगजनी स्वीकार्य नहीं है। जो कोई ऐसा दुस्साहस करेगा उसे उसकी कीमत चुकानी होगी। वहीं सहारनपुर में बवाल मचा रहे उपद्रवियों पर बड़ी कार्रवाई देखने को मिल रही है। यहां 12 को पुलिस ने गिरफ्तार किया है और 40 के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है। आज इसी पर चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं कैपिटल टीवी के executive editor Rajiv sir. Sir, आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
एक बार फिर से सीएम योगी ने कड़ी चेतावनी दे दी है।
देखिए, चेतावनी तो देनी ही थी, क्योंकि इन लोगों का जो दबाव बनाने का, प्रेशर डालने का सरकार के ऊपर जो स्ट्रेटजी रही है, रणनीति हमेशा से रही है, उसी रणनीति पर ये आगे बढ़ रहा है। इसको लगता है कि थोड़े-थोड़े समय के बाद योगी को टॉर्चर किया जा सकता है। जैसे 2017 में सरकार बनी थी, उसके बाद योगी ने अपना अभियान चलाया। जब इन्होंने माफियाओं के खिलाफ अभियान चलाया तो योगी को चैलेंज किया गया। कैसे चैलेंज किया गया? लगा कि अगर योगी को चैलेंज नहीं करेंगे, इनकी छवि खराब नहीं करेंगे, तो फिर ये इसी तरीके से आगे माफियाओं के खिलाफ कार्रवाई करते रहेंगे। तो फिर वही किया गया। ये अतीक अहमद गिरोह ने हत्या कर दी, सरेआम खुलेआम गवाह की हत्या कर दी, और फिर गोली चलाते हुए ये लोग सीसीटीवी फुटेज को नजरअंदाज करते हुए चले गए। ये अतीक अहमद के बेटे ने अपने मुंह को भी नहीं ढका, चेहरे को भी नहीं ढका, इसलिए कि वो दिखाना चाहता था कि देखो योगी हो या कोई और मुख्यमंत्री हो, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, हम तो आतंक का राज ऐसे स्थापित करेंगे। जब योगी ने बदला लिया, जब समझ गए कि ये तो बड़ी साजिश कर रहा है, एक तो लॉ एंड ऑर्डर के सिचुएशन के नाम पर हमारी छवि खराब करना चाह रहा है, और दूसरा हमें चैलेंज कर रहा है कि देखो हम तो ऐसा करेंगे, तुम जो कर सकते हो करो। तो योगी ने किया। अतीक अहमद का पूरा खानदान कहाँ है ये सबको पता है। इसी तरीके की साजिश कुछ कुछ समय के बाद होती रहती है, और खासकर ये मौलानाओं के बीच तो ये चर्चा होती रहती है कि कब मौका मिले और कि फिर कब हम दबाव बनाने की कोशिश करें। सीएए के खिलाफ भी इसने ऐसा ही किया, और उसके बाद अब एक मौका मिल गया। एक महंत अगर कोई टिप्पणी कर देता है तो टिप्पणी करने के बाद उसके खिलाफ कार्रवाई करने से किसने रोक रखी है? क्या पुलिस ने उसके खिलाफ कार्रवाई करने से मना कर दिया, या फिर योगी ने कह दिया कि हम कार्रवाई नहीं करेंगे?
तो उन्होंने जो कहा है वो बहुत अच्छी बात है। मुसलमानों के खिलाफ योगी भी बोलते हैं, मुसलमानों के ये आचरण के खिलाफ बोलते हैं, उसके कॉन्स्पिरेसी के खिलाफ बोलते हैं। जैसे ये पूरी बातें कहते हुए उन्होंने कहा कि देखो, धर्मो रक्षति रक्षता, जो धर्म की रक्षा करेगा धर्म भी उसी की रक्षा करेगा। और राष्ट्र और धर्म ये दोनों को सुरक्षा के लिए अगर हिंसा का रास्ता अपनाना पड़े तो भी कभी-कभी अपनाना चाहिए, क्योंकि इन लोगों ने हिंदुस्तान के अंदर एक बड़ी खतरनाक साजिश की है कि किसी भी तरीके से ये दस हजार साल पुरानी सनातन संस्कृति को विध्वंस कर दे। कभी भी आप दुनिया में किसी भी मुल्क में ये नहीं देखेंगे, और इस्लाम का एजेंडा नहीं रहा है कि गजवाए चीन, गजवाए म्यांमार, गजवाए अमेरिका, लेकिन गजवाए हिंदुस्तान रहता है, गजवाए हिंद रहता है। इसके पीछे एक बड़ा कारण है, क्योंकि मुसलमान को देखिए या क्रिश्चियनिटी को देखिए, इन दोनों ने अपने अपने क्षेत्र लगभग विभाजित कर लिए। यूरोप, अमेरिका, ये पूरी तरह से क्रिश्चियन डोमिनेटेड है, वहां पर प्रधानमंत्री हो, राष्ट्रपति हो, क्रिश्चियन डोमिनेटेड स्टेट माना जाता है। सेकुलरिज्म का सिर्फ चोंगा पहने हुए हैं। और सेकुलर शब्द जो आया था यूरोप से, उसका मतलब भी होता था सेक्ट, यानी कि अगर कैथोलिक और एंग्लिकन चर्च के बीच झगड़ा है और उससे क्रिश्चियनिटी को नुकसान हो रहा है तो स्टेट को चाहिए कि दोनों को एक साथ रखे। ये क्रिश्चियन वर्सेस इस्लाम या वर्सेस यहूदी नहीं था, बल्कि क्रिश्चियन वर्सेस क्रिश्चियन के बीच हम एक सामंजस्य स्थापित करेंगे, कल्ट के बीच, सेक्ट के बीच, न कि धर्म के बीच, दो धर्मों के बीच। हिंदुस्तान में भी ऐसी व्यवस्था रही है, कोई भी राजा शैव हो या फिर वैष्णव हो या शाक्त हो, वो आपस में कोऑर्डिनेशन की कोशिश करता है। ऐसा नहीं कि वो कोई शिव भक्त राजा है तो वैष्णवाइट्स को मारना शुरू कर देगा। तो ये स्थितियां यहां भी सेकुलरिज्म की थी, लेकिन आज लोगों ने क्या कर दिया, सेकुलरिज्म का मतलब हिंदू मुसलमान, हिंदू सिख, हिंदू ईसाई, इस तरह के अवधारणाएं जो गढ़ा है उससे नुकसान होना शुरू हुआ। और यही गजवा हिंद की परिकल्पना इन लोगों ने की कि दस हजार साल से ये सनातन संस्कृति किसी भी तरह से खत्म नहीं हुआ है। अभी भी इतना क्रिश्चियन आक्रमण, इतना इन मुसलमानों के आक्रमण, लगभग अगर देखा जाए तो बारह सौ से लेकर सत्रह सौ तक, यानी कि सत्रह सौ सत्तावन तक भी मान ले, चार पांच सालों तक, चार पांच सौ सालों तक मुसलमानों ने यहां शासन किया। उसके बाद ये जो ब्रिटिश थे वो क्रिश्चियनों की बात कर सकते, क्रिश्चियनों ने शासन किया, लेकिन फिर भी लगभग सात आठ सौ सालों के बाद भी सनातन संस्कृति में से सब वो हटा नहीं सके। हिंदुत्व उसी स्तर पर जिंदा है, जबकि सारे जगह पर नॉर्डिक कंट्री को देखिए जहां वाइकिंग्स हुआ करते थे, एक भी देश ऐसा नहीं है जो अपनी संस्कृति को बचाए रखा। पूरे अरब को देखिए, प्राचीन संस्कृति को बचाए नहीं रखा। आज सऊदी अरब में ये कहा जा रहा है कि हम भाई पुरानी संस्कृति में जो हमारी देवी देवताएं थे उनकी मूर्तियां को पुनर्स्थापित करो। ये धर्म नहीं है, ये सांस्कृतिक उत्थान है। संस्कृति में हम मानते थे लात वेनाथ देवी देवताएं हैं, उन लोगों की मूर्तियां होनी चाहिए मक्का मदीना में। मोहम्मद साहब आए, इस्लाम फैलाया और हम मुसलमान बन गए, लेकिन हमारी संस्कृति का जो वो हिस्सा है फिर से हमें पुनर्स्थापित करना चाहिए। अरब में एक भी प्राकृतिक संस्कृति नहीं है जो प्राकृतिक पूजक हो, सारे के सारे खत्म कर दिए गए। अफ्रीका में खत्म कर दिए गए, यूरोप और अमेरिका में प्राचीन संस्कृतियों को नष्ट कर दिया गया, चाहे क्रिश्चियन होगा या फिर इस्लाम होगा। कुछ यहूदी है बचे हुए, लेकिन हिंदुस्तान में अभी भी वो दस हजार साल प्राचीन संस्कृति को जीवित रखा गया है, क्योंकि यहाँ हिंदुत्व चल रहा है। अब इसके खिलाफ कॉन्स्पिरेसी करोगे तो योगी तो बात, बात करेंगे ही। और इसलिए उन्होंने कहा कि जब ये सड़कों पर उतरता है दबाव बनाने के लिए, हिंसा करने के लिए, तो फिर हमें भी हिंसक होना पड़ेगा। और जब हिंदुस्तान के, अगर उत्तर प्रदेश की ही बात करें तो बीस इक्कीस करोड़ जनसंख्या में अगर अट्ठारह करोड़ हिंदू हाथों में पत्थर लेकर निकल गए तो फिर क्या होगा इसका? ये जो दो करोड़ के आसपास मुसलमान है वो कहां फिर शरण लेगा? ये जो मदनी का गैंग है ये मदरसा खोल के बैठा हुआ रहेगा या फिर इसके मदरसे को लोग फूंक के हटा सकते हैं, जो हिंदुओं के सब्र की परीक्षा लेता है। इसलिए योगी को सामने आना पड़ रहा है। ये चौवालीस एफ I R, चालीस लोगों की गिरफ्तारी, ये इसलिए है क्योंकि इसके हौसले जो बढ़े हुए हैं इतने सालों से, अभी तक हौसले बढ़े हैं, चाहे अखिलेश यादव की सरकार हो या मायावती की सरकार हो उत्तर प्रदेश के अंदर, या हिंदुस्तान में कांग्रेस की सरकार हो, या फिर गैर कांग्रेसी ये समाजवादियों की सरकार हो, समाज समाजवादी पार्टियों की सरकार हो, जिस तरीके से जनता पार्टी की सरकार बनी थी। लेकिन इन सारी सरकारों ने मुस्लिम तुष्टिकरण की राजनीति छोड़ी नहीं। ये मुलायम सिंह और ज्यादा मुस्लिम तुष्टिकरण करने वाले, कांग्रेस को कंपटीशन देने वाले आ गए। ये लालू प्रसाद यादव कांग्रेस से भी ऊपर के तुष्टिकरण करने लगे, मुसलमानों के इफ्तार पार्टियों में मुस्लिम बनकर जाने लगे। जो स्थितियां इन लोगों की रही, तो अब जब दो हज़ार चौदह के बाद स्थितियां बदली, दो हज़ार सत्रह के बाद और स्थितियां बदली है उत्तर प्रदेश में, जो योगी को सीएम बनाया गया, तो इन लोगों ने ये सोच लिया कि अब जो पहले वाली स्थिति है उसको लाने के लिए क्या करना पड़ेगा, सड़क पर उतरना पड़ेगा, दंगा करना पड़ेगा, प्रदर्शन करना पड़ेगा, ऐसी स्थिति पैदा कर दो ताकि पूरी दुनिया में भारत की बदनामी हो। दो चार दस हजार मुसलमान मारे भी जाएंगे, इन लोगों को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन भारत की छवि खराब करो किसी तरीके से, एन केन प्रकार ये देखो कि मोदी योगी की छवि खराब हो। अब उस छवि को बचाने के लिए क्या करना पड़ेगा?
इनका इलाज करना पड़ेगा। ये मंदिर को घेरने जाएंगे, पिटाई चुराई कुटाई होगी, ये जाएंगे प्रदर्शन करने ईंट पत्थर लेके, इनको गिरफ्तार किया जाएगा। तो इन लोगों के इलाज का यही तरीका है। और इसलिए योगी ने जो बातें कही है वो दो तरह से है। एक, सरकार अपने तरह से काम करेगी और हिंदुओं को भी अपने तरह से काम करना चाहिए। हिंदुओं को यह सोचना चाहिए कि अपने धर्म की सुरक्षा के लिए हमेशा तुम सरकार पर निर्भर नहीं रह सकते। सरकारें बदलती रहती है। उत्तर प्रदेश में सरकारें बदलेगी, आज न कल बदलेगी। जैसे कि लोकसभा चुनाव में सैंतीस सैंतीस सीटें समाजवादी पार्टी को मिल गई, कांग्रेस को भी छह सीटें मिल गई। अब लोकसभा चुनाव में मिली है सत्ताईस हो या फिर बत्तीस हो, कभी भी फिर से इनकी सरकार आ सकती है। तो जब तक सरकारों के ऊपर पूरी तरह से डिपेंडेंट रहोगे तब तक तुम फ्लिप फ्लॉप करते रहोगे। जब सरकारें मुसलमान समर्थकों की होगी तो फिर तुम बैकफुट पर आ जाओगे, पीछे आ जाओगे।
जी।
और जब सरकार तुम्हारी होगी तो थोड़े से उभरने की कोशिश करोगे। तो सरकारों पर पूरी तरह से निर्भरता नहीं होनी चाहिए, तुम्हें भी एकता दिखानी है। एकता दिखाओ, शासन बदले, सरकार बदले, लेकिन तुम्हारा दबाव कायम हो। जिस दिन हिंदू एकीकृत होकर वोट देने लगा, ये ध्रुवीकरण जो मुसलमानों का रहता है, टैक्टिकल वोटिंग करता है, जिस दिन हिंदुओं ने टैक्टिकल वोटिंग शुरू कर दी, उस दिन क्या अखिलेश यादव किसी मुसलमान का नाम अपनी जुबान पर लेंगे? उस दिन सोचने लगेंगे मुसलमानों की राजनीति करने से कोई फायदा नहीं है। कांग्रेस नहीं लेगी नाम, क्योंकि कांग्रेस को लगेगा अगर 80 परसेंट हिंदू किसी को वोट दे देंगे तो फिर हम मुसलमानों की राजनीति करके क्या कर लेंगे। यही तो जिन्ना ने सोचा था। जो पाकिस्तान बना है उससे पहले जिन्ना के दिमाग में यही आया था कि 1935 के एक्ट के बाद चुनाव हुए और उसके बाद इसको लग गया कि किसी भी स्तर पर अगर 70-30 का रेशियो है तो पाकिस्तान, बांग्लादेश और अभी का जो हिंदुस्तान है, ये सारे मिलाकर भी कभी भी हिंदुस्तान में लोकतांत्रिक तरीके से कोई मुसलमान प्रधानमंत्री नहीं बन सकता। ये तो हिंदू ही बनेगा, चाहे तुम जितना जोड़ लगा लो। तो इसके लिए जरूरी है कि मुसलमानों के लिए अपना देश हो जहां पर वो प्रधानमंत्री बन सके, राष्ट्रपति बन सके, संवैधानिक पद सारे उनके पास हो। यहां तो वो दुए, दुएल दर्जे का रहेगा। तो यही स्थिति इन लोगों की है। जब इसके दिमाग में ये आएगा कि हिंदू एक होकर वोट करना शुरू कर दे तो ये फिर मुसलमानों की राजनीति करना छोड़ देंगे। हिंदुओं के लिए एकीकरण जरूरी है और इसी रास्ते पर चलना पड़ेगा। आज चलो, कल चलो, परसों चलो, अगर नहीं चले तो फिर बर्बादी के लिए भी तैयार रहना पड़ेगा।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
तो सीएम योगी ने साफ-साफ और कड़े शब्दों में इन कट्टरपंथियों को चेतावनी दी है कि अगर विरोध के नाम पर ज्यादा तांडव मचाओगे तो उसका अंजाम भुगतने के लिए तैयार भी रहो। वहीं लगातार हो रही गिरफ्तारी की डर से यूपी के मौलाना गैंग में भगदड़ मची हुई है। किस्सा यूपी का मैं आज के लिए इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे वीडियो पर कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको हमारी खबर कैसी लगी। धन्यवाद।